दोस्तों जरा सोचिए इंसान अगर 8-9 फूट का होता तो इंसान अपना जीवन यापन कैसे करता मानाव सरीर इतना बड़े होने के लिए नहीं बनाया गया है आम तोर पर हम बहुत सारे बॉलिवड अभिनताओं को देखा है जिनकी लंबाई कहीं ज्यादा होती है दोस्तों कई वेक्ति आपने कम हाइट के लिए परिसान रहता है तो कहीं ज्यादा उचाई को लेकर दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार है वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ ऐसी तस्वीरे दिखाऊंगा जिन्हें देखकर आप चौक से जाएंगे तो बने दोस्तों वीडियो के अंत तक दोस्तों वीडियो चालू करने से पहले लाइक जरूर कर दें प्रित्वी पर चलने वाला सबसे लामबा आदमी करीबन 2.72 मीटर यानी 8-9 इंच लंबा था दोस्तों कुछी दिनों में वह एक अंतराश्टिय संसनी बन गया था दोस्तों पांच मीटर लंबे होने तक बढ़ते रहे तो आप एक टेलिफोन कंबे की तुला में आधे होंगे रेफरीजरेटर की तुला में तीन गुना हो जाएंगे ज्यादातर लोग वास्ताव में लंबा होने के बारे में सोचते हैं तो वे उचाई से जुड़े सामाने फायदो से बरी दुनिया की कलपना करते हैं दोस्तों पांच मीटर की उचाई पर खड़े होकर आप एक चलने वाला विस्वरिकार बन जाएंगे और लोग आपके अनुसार व्यवहार करेंगे या आपके नियुरोलाजिकल प्रक्रियाओं को भी धीमा कर देगा इतिहास में सबसे लंबा मानाव जगत में जन्मा राबर्ट वाडलो है इनका जन्म इलोनाईज में हुआ जो कि 2.72 मिटर लंबे थे महस 22 साल की उम्र में उनकी मृत्य हो गई इन्हें एक लेक ब्रेस नामक संक्रमन की बिमारी थी दोस्तों राबर्ट का मामला सिर्फ एक उधारन है कि जीव आने वजन परणामों को भुगतना चाहते हैं दोस्तों बेहत लंबा होने से हिर्दैरोग और सुगर का भी खत्रा कम हो जाता है लंबे होने की नुकसान जैसे जैसे आपकी उचाई बढ़ते जाएगी वैसे वैसे आपकी भूगदर में भारी वृद्धी होगी जिसका अर अब होने का दूस्त परणाम आपके सनमक्ष है उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर इस टॉपिक में आपके पास कोई और भी जानकारी होगी तो मुझे कमेंट की माध्यम से जरूर बताएं दोस्तों मेरे चनल रहसे टीव चनल को ताकि आने वाले और भी वीडियो आपको आसानी से मिल सके वीडियो देखने के लिए धन्यवाद